सब्सक्राइब और प्रेश दे बेल आइकन मोटी बारेक मार्केट में दो तरय की सुझी आती है तो आप कोई भी यूस कर सकते हैं तो यह मैंने 3,5-4 ग्राम सुझी लिया और इसी के साथ यह मैंने फ्रेश छाच ली तो इसके अंदर मैं सुझी है मिक्स कर रही हूं इसको विगोने के लिए ताकि ये अच्छे से भीग जाए और इडले बनने के लिए रेडी हो जाए फूल कर तो इसे अच्छे से मिक्स कर देती हूं और इसका हम एक बैटर थिकते यार करेंगे इसे मिक्स कर लेते हैं देखिए इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर देखिए ताकि इसमें जो लम्स है वो ना रहे और इसमें अच्छे से भूल कर तयार हो सके साथी मैं इसमें डाल रहे हैं टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक यह मैंने आदा चमश नमक लिया है हिला देते हैं यह देखिए यह कुछ इस तरह का बैटर बन गया है पर यह थोड़ा गाड़ा है तो मैं इसमें थोड़े से चाच और मिक्स कर रहे हूं अगर आपको लगे कि यह थोड़ा गाड़ा बन चुका है तो आप थोड़े से चाच और एट कर दीजी अच्छे से और आप चाहें तो इसे दहे में भी भीगोकर सूजी को रख सकती है और उसे दहे में भी बना सकती है तो यह देखिए इस तरह का यह बैटर बन चुका है मैं थोड़े से और कर रहे हूं क्योंकि हम इसे कुछ टाइम के लिए रेश्ट पर रखेंगे करीबन आधा पौन गंटा तो तब तक फूल कर अच्छे से तयार हो जाएगी और यह जो चाच है उसको भी अपने अंदर आपसर्व कर लेगी इसलिए मैं इसमें इसी तरह का बैटर बना रही हूं कि देखिए इसकी जो कंसिस्टेंस है वो कुछ इस तरह की है तो आपको भी बिल्कुल इसी तरह का रखना है तो आप में इसी डखकर और करीब 40 मिनट के लिए फूलने के लिए रखोंगी उसकी बार आपको इडली बनाकर दिखाएंगी चेक कर लेते हैं हमारा बैटर तयार हुआ है या नहीं यह देखिए बिल्कुल परफेक्ट बनके तयार हो गया है और रवा भी काफी अच्छ से फूल गया है यह देखिए और अब हम इसमें एड़ करेंगे ये इनो, मैंने इनो के दो पाउच लिए हैं, दो पाउच में इसमें डाल दिनगी आप चाहें तो इसमें आदा चमच बेकिंग पाउडर और आदा चमच बेकिंग सोडा डाल कर इनों की जगे यूज़ में ले सकते हैं उससे भी काफी अच्छी इडली तयार होती है इनों में इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि इसे काफी अच्छा फ्लेवर आता है और इडली भी हमारी काफी अच्छी बनकर तयार होती है और इससे हमारी जो इडली है काफी फूल कर अच्छी से तयार हो जाएगी इनों डाल दिया है अब हम इसे अच्छी से मिक्स कर लेते हैं यह देखिए इस्का जो reaction है काफी अच्छे सी उपर से कूल चुका है। काफी bubbles आ गये हैं इसके ऑर काफी अच्छी खुश्बू भी आ रही है इनों की। आप अपहले से इसी तरह से मिक्स कर लेते हैं अच्छे से जब तक कि अच्छे से मिक्स होता है। इसे दो मिनट के लिए हम मिक्स करके इसी तरह से छोड़ देती है तब तक हम दूसरी ओर इडली बनाने के लिए इडली मेकर लिया है मैंने आप चाहें तो कोई भी वरतन यूज कर सकते हैं अब मैंने इसमें थोड़ा पाने डाल दिया है तो ये देखिए इसमें ये तीन परकार के मतलब जो फ्लेम होंगे तो इसमें मैंने बिल्कुल मीची हिस्से ततका उससे भी थोड़ा डिप टाइप में जाके मैंने इसमें पाने डाल दिया है और अब ये इसका फ्लेम में ओन कर ना हो तो आप एक पतिले में जो फ्लेटी हो चोड़ा बर्तन हो उसमें पाली गरम करके उस पर एक स्टेंड रखके और छोटी-छोटी कटोरियों में आप यह जो इडली का पेस्ट है वो आप डालकर उसी उस तरह से भी बना का तयार कर सके उससे भी काफी अच्छी इडल कर देयार हो चुका है और अब हम इसकी है यह जो प्रिश कर देए आं यह मैंने ऑयल ले लिया है और मैं इसे अपने फिंगर्स के साइता दा से ही इनका टोरियों के अंदर ऑयल लगाओंगी ताकि जब हम इडली का पेस्ट डालेंगे तो इडली नीचे से कहीं भी चिपके नहीं तो आसानी से निकाल जाए निकालती हो इस तरह से सभी पाट में हम लगा देते हैं और सभी पाट को हमने अच्छे से तेल से ग्रिश कर लिया है आप चाहें तो इसे ब्रच से भी ग्रिश कर सकते हैं अब हम यह इडली का पेस्ट है यह इसके अंदर डाल जाते हैं पानी में भी उबाल आ चुका है यह देखिए बिल्कुल अच्छे से अब हम इसे केरफूली जाते हैं अच्छे से अब हम इसे केरफूली इन सबी पार्ट को मेकर के अंदर रख देते हैं और इसे धख देते थे और अब इसका हाई फ्लेम कर हम इसे दो से तीन मिनट के लिए इसी तरह से चलने देंगे पकाएंगे ताकि हमारे जो इडली है वो अच्छे से बढ़कर खूल कर तयार हो जाए और पीच पीच में हम इसे खूल कर चेक करते रहेंगे तो मैं आपको दिखाती हूँ बीच में इसे चेक कर लेते हैं यह देखिए यह नाइफ है इस तरह से हमें इसे चेक करेंगे यह चारो तरब से तो अच्छी से पक गई है लेकिन इस बीच से थोड़ इसी हल्की से सोफ्ट है तो मैं इसे कर यह 20 सेकंड के लिए और पकाती हूं 20 सेकंड हो गए हैं चैप कर लेते हैं देखिए अच्छे से बनकर तयार हो गई है हमारा जो नाइफ है देखिए इस तरह से हम इसको डीप करेंगे यह बिल्कुल आसाली से इजीले से निकल रहा है देखिए बिल्कुल अच्छे से बनकर तयार हो गई है गेस का फ्लेम ब्लो कर देते हैं और हम इसे कैफ़ूली होके इसके सारे जो पार्स है उसे हम निकाल लेते हैं इस तरह से सभी इडली को हम थोड़ा ठंडा होने के बार नाइफ की मदश से इस तरह से चारो तरब से हम ऐसे डिप करते हुए इसे एक प्लेक में निकाल लेते हैं देखिए बिल्कुल अच्छे से बनकर तयार हो गई है सभी को हम एक प्लेक में निकाल लेंगे इस तरह से बिल्कुल इजिली निकाल रही है देखिए नीची जराबी ही चुक्की नहीं है देखे कितनी एजिली निकल रही है काफी अच्छी बनकर तयार हुई है इटली इस तरह से एगर आप बनाएंगे तो काफी अच्छी बनेगी बिल्कुल मार्केट जीसी बनकर तयार हुई है इटली और घर पे आप इसे बिल्कुल आसानी से बना कर खा सकते हैं अच्छे से निकल का तयार हो गई है सबी को आप इसी तरह से निकाल लेंगे ये देखे इडली हमारे बिल्कुल परफेक्ट बन के तयार हो गई है ये देखे बिल्कुल मार्केट के जैसी आप इसे नाडियल की चट्मी, सोस या फिर सांबर के साथ खा सकते हैं और इस अभी को बहुत पसंद आएगी इस तरह से अगर आप बना कर खाएंगे तो और अगर आपको हमारी रेसिप एच्छी लगी हो तो हमारे चेनल को लाइप से सब्सक्राइब करिएगा साथी पेल आइकन का बटन उसे पर प्रेश करिएगा तकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल्ट सके मिलते हैं हम अपने नाक्ष वीडियो में बाई फ्रेंज